Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों, ये हमारी कंस्ट्रक्शन साइट चंदौली ज़िले की है और यहाँ पे जो इनका फार्म है, ये EC Poultry फार्म का कंस्ट्रक्शन हम लोग कर रहे थे। तो इनका जो पहले से आ, करीब 130 बाई 30 का जो शेड है, ये वाला शेड जिसमें आप फ़ैन वगैरह देख रहे होंगे, ये रनिंग में था करीब चार पाँच सालों से। और यूँ कह लीजिए कि चंदौली ज़िले का सबसे पहला जो है EC Poultry फार्म इन्हीं का है और और सक्सेसफुली चल भी रहा है। तो और इसको एक्सपेंड करने के लिए इन्होंने ये शेड 130 फीट और बढ़ा रहे हैं कि टोटल जो है 260 बाई 30 का इनका कैपेसिटी अभी तक 5000 की थी और ये बन जाने से टोटल इनकी कैपेसिटी करीब 10000 की हो जाएगी ब्रॉयलर के लिए। और सक्सेसफुली ये फार्मिंग कर रहे हैं। तो ये शेड हम लोगों ने जो है हमें इसका कांटेक्ट मिला था, तो ये शेड हम कंप्लीट लगभग हो चुका है। कंस्ट्रक्शन टाइम का ये video है। और जो पहले का शेड बना हुआ है ये टोटल जो है ईंट वाले पिलर्स पे बने हुए हैं, सेंटर में भी ईंट के पिलर्स हैं इसमें। और ये जो हम लोग बना रहे हैं ये टोटल ट्रस पे है और इसकी साइड हाइट जो है आठ फीट है और सेंटर की है साढ़े दस फीट। तो ये पुराना वाला है, ये नया वाला। तो अभी यहाँ पे जो काम हो रहा है ये टोटल काम हमारी टीम के द्वारा, और जिसमें जो EC सिस्टम डलेगा वो भी हमारी ही टीम के द्वारा डलेगा, तो उसका भी video आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अभी जैसे शेड ये कंप्लीट हो जाए तो इसका मैं टोटल इस video में आपको इसका खर्चा भी बता दूंगा video के लास्ट में। तो video में आप बने रहिए और आपको पता पता चल सके कि अभी के टाइम में जैसे अप्रैल 2023 चल रहा है, तो इस टाइम पे अगर इस मॉडल का शेड आप ट्रस पे अगर बनाना चाहते हैं, EC फार्म हो गया, लेयर फार्म हो गया, या फिर किसी भी टाइप का शेड आप बनवाना चाहते हैं, तो आपको एक अनुमानित लागत आपको आइडिया लग जाए कि कितने स्क्वायर फीट बनाने पे हमें लगभग कितना खर्चा आएगा। तो टोटल ये करीब 4000 स्क्वायर फीट एरिए का ये फार्म है। 130 बाई एक सौ तीस बाई लगभग इकतीस है, तो लगभग 4000 स्क्वायर फीट एरिया बन रहा है इसका। और फ़ैन वगैरह लगने के लिए उधर जो उस तरफ है पश्चिम साइड, पश्चिम साइड में इसका कूलिंग पैड है और पूरब साइड में इसका फ़ैन लग जाएगा अभी। अभी तक चार फ़ैन थे तो फिर ये वो जो स्पेस छोड़ा गया है, वहाँ पे पाँच फ़ैन लग जाएँगे, जिससे इनकी कैपेसिटी जो है दस हज़ार स्क्वायर फीट की आठ हज़ार स्क्वायर फीट हो जा रहा है दोनों मिला करके तो दस हज़ार बर्ड के लिए ये बन जाएगा। और इस सेट को बनाने में टोटल अभी तक, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा जहाँ पे ये मिट्टी की फिलिंग हुई है, काफ़ी मिट्टी की फिलिंग हुई है, करीब तीन फीट, तीन से चार फीट मिट्टी की फिलिंग हुई है। और नीचे से पूरा प्लिंथ बीम डाल करके, नौ बाई नौ इंच की प्लिंथ बीम डाल करके, फिर वहाँ से साइडों में हर दस दस फीट पे जो है नौ बाई नौ इंच के पिलर्स जो है छोड़े गए हैं। फिर उसी में ये हमारे साइड की जो पाइप है उसको कॉस्टिंग की गई है। साइड के इसके जो पोल हैं वो सब दो बाई दो इंच के हैं और जो सारी कैंचियाँ बनी हुई हैं वो सभी डेढ़ इंच की हैं और सभी का वेट करीब पंद्रह के जी में है। कैंचियों को, कैंचियों में जो यूज़ की गई हैं पाइपें, सभी स्क्वायर पाइपें हैं और जो परलिन के लिए यूज़ की गई हैं वो सभी सवा इंच की हैं, वो तेरह के जी में है और जो साइड पिलर के लिए हैं उनका वेट करीब बीस किलो है। तो इस तरीके से इस सीट का निर्माण किया गया है और जो पतरा लगाया गया है वो दस फीट और आठ फीट लेंथ के लगाए गए हैं। तो टोटल अगर बात करें इस फार्म में, थोड़ा सा नीचे जो है अच्छा से फाउंडेशन दिया गया है, क्योंकि ये पूरा इस साइड में देख पा रहे हो पूरा तालाब था अगल बगल में, तो करीब चार फीट फिलिंग की गई है। उसका खर्चा और प्लिंथ बीम वगैरह और जो सारी चीज़ें की गई हैं इन सबको मिलाया दे तो थोड़ा सा खर्चा ऊपर गया हुआ है। नॉर्मल अगर आप फिलिंग विलिंग कम करते हैं तो वहाँ पे खर्चा थोड़ा सा कम आता है। तो यहाँ का करीब टोटल आठ लाख रुपए शेड बनाने में आ गया है। बाकी का आपको आप बाद में बताएंगे। तो मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए बाय।